मार्केट segmentation को समझने से पहले समझिए कि segment क्या होता है। देखिए, segment का मतलब वन पार्ट ऑफ समथिंग, किसी चीज़ का कोई हिस्सा। अब सपोज करिए कि आपके फ्रेंड ने पेंसिल लाना भूल गए और उनको जो है पेंसिल की रिक्वायरमेंट है, तो आप क्या करते हो, अपने पेंसिल को दो पार्ट में डिवाइड करते हो और एक पार्ट उनको दे देते हो, यानी कि आपने पेंसिल के दो segment बनाए, एक segment आपने अपने पास रखा, दूसरा segment आपने अपने दोस्त को दे दिया। तो that is segment, यानी कि पेंसिल का दो हिस्सा आपने कर दिया। क्लियर। इसी तरीके से दूसरा Example से समझिए, तो ये समझिए कि ग्रुप ऑफ पीपल है, ग्रुप ऑफ पर्सन है, इसमें कुछ यंगस्टर्स भी हैं, कुछ जो है सीनियर सिटीजन है और कुछ किड्स भी हैं। तो इस ग्रुप में तीन टाइप के लोग हैं, यहाँ पे यंगस्टर्स भी हैं, सीनियर सिटीजन भी और किड्स भी हैं। तब आपको इस ग्रुप को डिवाइड करने के लिए कहा गया, तो आपने इस ग्रुप को तीन पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं। एक हो गया यंगस्टर्स का ग्रुप, एक हो गया सीनियर सिटीजन का ग्रुप और एक हो गया किड्स का ग्रुप। तो ये जो आपने तीन ग्रुप में डिवाइड किया ना, तो पूरे ग्रुप को तीन पार्ट में डिवाइड कर दिया ना, यही segment है। एक segment क्या हो गया उस ग्रुप का यंगस्टर्स, एक segment सीनियर सिटीजन हो गया और एक segment किड्स हो गया। तो ये जो कंज्यूमर मार्केट है ना, बहुत बड़ा मार्केट है और बहुत डाइवर्स मार्केट है। तो कोई भी कंपनी जो है वो एक ही प्रोडक्ट से या फिर एक टाइप के Marketing मिक्स स्ट्रेटजी से सभी कस्टमर की नीड और वांट्स को फुलफिल नहीं कर सकती है। तो वो कंपनी क्या करती है, वो कंपनी मार्केट को डिवाइड कर देती है, कंपनी मार्केट को अलग अलग segment में डिवाइड कर देती है और उसके बाद किसी पर्टिकुलर segment को चूज करके उसके लिए प्रोडक्ट डेवलप करती है और उस segment की नीड को फुलफिल करती है। क्लियर। अब सपोज करिए Example के तौर पर ये जो आपका कस्टमर ग्रुप है, तो ये सब स्टूडेंट हैं, आइए स्टूडेंट है, तो आपने इन स्टूडेंट को तीन ग्रुप में डिवाइड कर दिया। एक हो गया कि स्कूल जाने वाले स्टूडेंट, एक हो गया कॉलेज जाने वाले स्टूडेंट और एक ग्रुप हो गया कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी करने वाले स्टूडेंट। आपने क्या किया, स्टूडेंट मार्केट को तीन ग्रुप में डिवाइड कर दिया, तीन segment में डिवाइड कर दिया। आप बुक पब्लिश करना चाहते हो तो अब आपने इसमें से किसी एक segment को चूज किया और उस segment के लिए बुक पब्लिश करना स्टार्ट कर देते हैं। जैसे कि अरिहंत, अरिहंत ने आपने देखा तो अरिहंत जो है वो कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी करने वाले स्टूडेंट्स के लिए वो बुक पब्लिश करती है। एनसीईआरटी, एनसीईआरटी क्लास वन से ट्वेल्थ जाने यानी स्कूल जाने वाले स्टूडेंट्स के लिए बुक पब्लिश करती है। इसी तरीके से आप देखेंगे पियर्सन, तो पियर्सन जो प्रोफेशनल कोर्सेज कर रहे हैं उन स्टूडेंट्स के लिए बुक पब्लिश करती है। तो ये क्या हो गया, अलग अलग कंपनी ने अलग अलग स्टूडेंट मार्केट segment को चूज किया और उसके लिए बुक पब्लिश किया, तो that is called market segmentation. इससे क्या हो गया कि इससे जिस भी जिस भी segment को आप चूज करो उसकी नीड को अच्छे से फुलफिल कर पा रहे हो। एनसीईआरटी स्कूल के लिए बेस्ट बुक होती है। कॉम्पिटेटिव एग्जाम के लिए चले आए तो आप अरिहंत हो गया, उपकार हो गया, और भी ब्रांड है जो कि बेस्ट होती है कॉम्पिटेटिव एग्जामिनेशन के लिए। यानी कि जब कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करने जाते हो ना, तो आप स्कूल बुक तो रखते हो साथ में, लेकिन कॉम्पिटेटिव बुक खास कर रखते हो। तो मार्केट segmentation क्या हो गया, market segmentation means division of market into smaller group having similar need and qualities. यानी कि ऐसा कोई स्मॉलर ग्रुप जब मार्केट को आप डिवाइड करते हो और इस टाइप के ग्रुप में डिवाइड करते हो जिसकी नीड और कुछ ना कुछ क्वालिटी सिमिलर होती है, तो उसको हम क्या कहते हैं, मार्केट segmentation कहते हैं। This helps the company to modify the product और service to suit the different group more effectively. यानी कि इससे क्या होता है कि इससे जब मार्केट segment करके segment के अकॉर्डिंग नीड और Marketing स्ट्रेटजी बनाकर जो है कंपनी प्रोडक्ट को डिलीवर करती है, तो इससे इफेक्टिवली कस्टमर की नीड को फुलफिल कर पाती है। जैसे कि आप केएफसी का Example ले लो, तो केएफसी जब शुरुआत में आती थी तो ये नॉन वेजिटेरियन कस्टमर्स को ही फोकस करती थी। कस्टमर्स को हम ईटिंग पैटर्न पर अगर डिवाइड करें तो दो टाइप से डिवाइड कर सकते हैं, एक नॉन वेजिटेरियन और एक वेजिटेरियन। तो केएफसी ने क्या किया, पहले नॉन वेजिटेरियन segment को कैप्चर किया, उसके बाद फिर उन्होंने अपने मार्केट को एक्सपेंड करने के लिए वेजिटेरियन प्रोडक्ट भी लॉन्च किया। तो आप देखेंगे कि अब नॉन केएफसी में आपको नॉन वेजिटेरियन और वेजिटेरियन भी मिलता है, लेकिन अभी भी केएफसी नॉन वेजिटेरियन के लिए ज़्यादा जाना जाता है। तो ये मार्केट segmentation कहलाता है। तो philip kotler ने मार्केट segmentation को डिफाइन किया, उन्होंने कहा कि market segmentation is sub dividing a market into distinct and homogeneous sub group of customers where any group can conceivably be selected as a target market to be met with distinct marketing mix. यानी कि marketing segmentation क्या हो गया, मार्केट को डिस्टिंक्ट एंड होमोजीनियस ग्रुप में डिवाइड करना। क्लियर, डिस्टिंक्ट यानी कि एक ग्रुप दूसरे ग्रुप से अलग होगा, और होमोजीनियस यानी एक ग्रुप के अंदर जो भी लोग होंगे उनके अंदर कुछ ना कुछ सिमिलैरिटीज होंगी, उनकी नीड सेम हो सकती है, उनका वांट सेम हो सकता है, उनकी जो डिमांड है वो सेम हो सकती है, उनका एज, उनका जेंडर, उनका इनकम, कुछ ना कुछ जरूर सिमिलैरिटीज होगी। तो होमोजीनियस एंड डिस्टिंक्ट ग्रुप में डिवाइड करना मार्केट को और उस segment में से कोई एक segment चूज करके उसके लिए marketing मिक्स तैयार करना ही मार्केट segmentation कहलाता है। तो यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे डिफरेंट marketing segment के लिए डिफरेंट marketing मिक्स जो है तैयार किया जाता है। यानी कि सपोज करें कि एक, अ, यंगस्टर्स का एक ग्रुप है तो उसके लिए अलग प्रोडक्ट प्राइस प्लेस प्रमोशन होगा कंपनी का, वहीं पे किड्स का ग्रुप है, किड्स का segment है तो उसके लिए अलग प्रोडक्ट प्राइस प्लेस प्रमोशन होगा। यानी कि different marketing mix is prepared for different segment. तो होप आपके डाउट क्लियर होंगे। Wish you all the best, keep watching.